Hello guys, welcome back to Ladies Dunia channel. आज हम बनाएंगे yedami. यह है yedami recipe. इसे बनाना बहुत आसान है और ये यूनिक recipe है और बहुत फेमस recipe भी है और ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। पहले इसकी जो मसाले की जो स्टफिंग बनाएंगे और जैसे हम पूरी बनाते हैं वैसे ही करना है, लेकिन ये बहुत अलग रहता है। तो फिर चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक तवा ले लिया है और उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल के green chillies को फ्राई कर रही हूँ। ये तीखी वाली ग्रीन चिली है और तो इसीलिए इतना डाल रही हूँ। Spicy yedmi बनाएंगे, आप चाहे तो आपके तीखे पसंद के अनुसार आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और हरे धनिया डाल देते हैं, यानी कि कोरिएंडर लीव्स, और लहसुन की कलियाँ बारह से पंद्रह और एक इंच अदरक, इसे मैंने काट के ले लिया है, और नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देते हैं और थोड़ा सा शुगर डाल देंगे और इसे ग्राइंड करेंगे अच्छी तरीके से। थोड़ा सा ही पानी ऐड करके इसे ब्लेंड करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पतला भी नहीं है, अच्छी तरीके से ग्राइंड करके ले लिया है। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ चिकपी फ्लावर, तो इसे मैं छान ले छान रही हूँ एक मिक्सिंग बाउल के अंदर। तो दो बाउल मैंने यहाँ पे ले लिया है, तो उसी बाउल से सेम मेजरिंग कप से हमें उसे भी ध्यान रखना है। टोटल चार कप मैंने यहाँ पे ले लिया है, इसे मैंने छान लिया है। तो यहाँ पे डाल देंगे नमक और जो हमने मसाला की जो पेस्ट बनाया था इसे भी डाल देते हैं, मिला देंगे और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, लगभग टू टेबलस्पून। और इस इसके अंदर थोड़ा सा ही पानी डाल के मैंने उस मिक्सचर को भी डाल दिया है। तो इसे अच्छी तरीके से मिलाना है। जो चिकपी फ्लावर रहता है इसे डो बनाने के लिए ज़्यादा पानी नहीं लगता है, तो इसके अंदर कितना कम हो सके उतना पानी डालना है। वन टेबलस्पून या फिर टू टेबलस्पून उतना ही लगेगा, आप देख के ध्यान में रख के करिए। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टू टेबलस्पून तेल। बहुत चिक चिकना बनता है, बहुत हाथों को लगता है, तो फिर थोड़ा थोड़ा सा ही तेल ऐड करते हुए हाथों को लगाते हुए इसे करना है। तो यहाँ पे हो गया। ऐसे छोटे छोटे बॉल्स बना के रख देंगे। ये रहा, मैंने रख दिया बना के। और यहाँ पे मैंने लिया है वन मोर मिक्सिंग बाउल और इसके अंदर इसे छानी रख के मैदा डालते हुए जाएंगे। टोटल चार कप मैंने यहाँ पे मैदा डाल के इसे छान रही हूँ और इसे छान लेंगे। किस बाउल से मैंने यहाँ पे ग्राम फ्लोर वहाँ पे मिक्सिंग बाउल में डाल के रेडी कर दिया है, उसी सेम बाउल से मैं यहाँ पे चार बाउल और यहाँ पे डो रेडी करने वाली हूँ मैदा की, यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर की।
सेम यहाँ पे कैसे मैं कर रही हूँ ऐसे ही करना है। तो इसे भी मैंने छान के ले लिया है। अब ये रहा फोर्थ बॉल, इसे भी डाल देंगे। आप देख सकते हैं स्लो मोशन में जो वीडियो है इसकी जो देखने की जो सेटिस्फाइंग है बहुत ही कूल और अमेजिंग दिखती है। Just for a fun I just made it in a slow motion. तो ये हो गया फोर्थ कप या फिर बॉल आप कह सकते हैं। तो इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे और मिक्स कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए जाएंगे। उप्स, मैंने हल्दी डालना भूल गई। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून हल्दी डाल देते हैं। तो इसे मिक्स कर देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसकी एक सख्त टाइट डो बना के रेडी कर देना है। एक ही बार में पानी मत डालिए, थोड़ा थोड़ा डालते ही इसे गूंदना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल टाइट डो है, बन के रेडी हो चुका है। इसे मैं रख देती हूँ एक घंटे रेस्ट करने के लिए और वो भी जो बॉल्स है रेस्ट कर रही है। तो मैं यहाँ पे पैन में ऑयल डाल रही हूँ। एक घंटा हो चुका है। तो पैन गरम होते ही हम यहाँ पे सारे जो पूरी है या फिर yedmi है इसे हम रेडी कर देंगे। इसे भी हमें ऐसे ऐसे बड़े लेमन की साइज़ जितनी हमें इसे बॉल्स बना के रख देना है। और जो हमने चिकपी फ्लावर की जो बनाई थी वो भी बॉल्स ले लेंगे। ये भी बॉल मैंने ले लिया। और जैसे हम पूरन पोली बनाते हैं या फिर आलू पराठा बनाते हैं, जैसे ही हमें इसके अंदर जो चिकपी का फ्लावर की जो बॉल्स है इसे हमें अंदर की ओर रख के इसे करना है प्रोसीजर, सेम प्रोसीजर से। तो ये मैंने मैदा की डो ले लिया और इसे थोड़ा सा इसे स्प्रेड कर दूंगी और चिकपी फ्लावर की जो बॉल है इसे रख के इसे कर देंगे और थोड़ा सा चपटा बना देते हैं और तेल लगा के इसे स्लोली जेंटल से तो इसे हम बेल लेना है। आप बटर पेपर लगा सकते हैं या फिर और ऐसे एक थिक वाला जो प्लास्टिक रहता है उसे रख के कर सकते हैं। तो ऐसे करना है, कितना हो सके उतना ज़्यादा हमें इसे थिन करके बेल लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी आसानी से ये बन जाती है, बिल्कुल टफ नहीं है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना पेपर जितना थिन में बना रही हूँ और इसे उठाने में भी कितना आसान है। तो इसे तेल में डाल देते हैं, पाइपिंग हॉट तेल के अंदर डाल दिया, जेंटल से इसे छोड़ देते हैं। और एक जारी की जो स्पून रहती है इसे थोड़ा सा थोड़ा सा दबा देंगे और इसे अच्छी तरीके से शेक कर देते हैं ताकि अच्छी तरीके से फूल जाए।
आप देख सकते हैं ये प्रोसीजर बहुत आसान है, तो बिल्कुल भी टफ नहीं है। एक बार इसे ज़रूर बनाइए, बहुत ही Spicy और टेस्टी yedami बन के रेडी हो जाती है। तो इतने होने के बाद मैं इसे एक चिमटा लेके इसे पलट देती हूँ। तो इसे मैंने पलट दिया। वाह, कितना परफेक्ट बन के रेडी हो चुका है। तो दोनों साइड अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। इसे उठा देती हूँ और थोड़ा सा एक्सेस ऑयल निकाल के और ऐसे ही करेंगे, अंदर स्टफिंग रखेंगे और ये बाहर आया गया तो भी चलेगा, लेकिन बहुत आसानी से जल्दी से और परफेक्ट बन जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हो गया और एक मैंने फ्राई कर दिया है। तो इसे मैं निकाल देती हूँ टिश्यू पेपर के ऊपर ताकि जो एक्सेस ऑयल है सूख जाए। तो और सारे ऐसे ही हम yedami जो है बना के रेडी कर देते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, इसे बनाना बहुत आसान है। कम इंग्रेडिएंट्स में ही परफेक्ट yedami या फिर yedami पूरी कह सकते हैं, ये recipe बन के रेडी हो जाता है। आप इसे स्नैक्स के रूप में परोसा जा सकता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और Ladies Dunia चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे, मुझे सपोर्ट कीजिए। ऐसे और अच्छे अच्छे रेसिपीज़ देखने के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर दबा के रखिए ताकि अगले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।